नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, आज हम पढ़ेंगे इकाई दो, कच्छ की सैर। एक यात्रावृत्त है, जिसके लेखक हैं हरेश ढोलकिया। कच्छ निवासी हरेश ढोलकिया अध्यापक थे। शिक्षकत्व की, शिक्षकत्व आपकी पहचान बन गई है। पूर्व राष्ट्रपति श्री एपीजे अब्दुल कलाम के बहुचर्चित विंग्स ऑफ फायर पुस्तक का आपने गुजराती भाषा में अनुवाद अगनपंख शीर्षक से किया है। शिक्षण कार्य के आपके अनुभव, संशोधनात्मक लेखन कार्य तथा पत्रकारित्व आपके लेखन के क्षेत्र है। कच्छ मित्र में आप सुरखाब स्तंभ अंतर्गत लिखते हैं। आपका सर्जन कार्य अंगदनो पग, चार सौ टका आनंद तथा शिक्षण संबंधी गुजराती साहित्य लोकप्रिय है। प्रस्तुत इकाई में आपने कच्छ का परिचय कराने का प्रयास किया है, जिसमें कच्छ एवं इर्द गिर्द के दर्शनीय स्थानों का परिचय कराया है। इस इकाई में अपनी संस्कृति का आदर, अपनी विरासत का संरक्षण, देश प्रेम आदि मूल्यों को विकसित किया गया है। यहाँ आपकी रचना कच्छ यात्रा का भावानुवाद प्रस्तुत है। कच्छ गुजरात का, गुजरात राज्य का एक जिला है और भारत की प्राचीन मोहनजोदड़ो संस्कृति के अवशेष यहाँ पे पाए जाते हैं। यहाँ के ऐतिहासिक, सांस्कृतिक तथा धार्मिक स्थानों का महत्व आज भी कायम है। भुज कच्छ का मुख्य नगर है और इस पाठ में कच्छ प्रदेश के बारे में बहुत सी जानकारी बड़े ही रोचक ढंग से दी गई है। तो आगे हम देखें तो विशाल भारत में अनेक दर्शनीय प्रांत हैं। भारत भारत एक विशाल देश है जिसमें अनेक दर्शनीय प्रांत यानी कि देखने लायक स्थल है और इस सब का अपना महत्व एवं सौंदर्य है। सौंदर्य सबका जो दर्शनीय स्थल है उसका अपना महत्व भी है और वह सौंदर्य यानी कि उसकी सुंदरता भी है। उसमें से गुजरात गुजरात उनमें से एक अनूठा राज्य है, यानी कि गुजरात इन सब में अनोखा, अनूठा यानी कि अनोखा राज्य है। गुजरात का एक विशिष्ट जिला है कच्छ, जो गुजरात का अत्यंत रमणीय प्रदेश है। रमणीय यानी कि सुंदर प्रदेश है। यात्रियों के लिए कच्छ आकर्षण का केंद्र है। जो यात्री गुजरात में आते हैं, उसके लिए कच्छ उसका आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। इसका पौराणिक महत्व भी कम नहीं। इस कच्छ जिला कच्छ है, उसका पौराणिक महत्व यानी कि पुराणों के समय का, जिसे धार्मिक भी कहा जाता है, उसका महत्व भी कम नहीं है। अनेक दर्शनीय स्थानों के वैविध्य के कारण इसे म्यूजियम यानी कि संग्रहालय कह सकते हैं। कच्छ में प्रवेश करते ही हमें रेगिस्तान के दो भाग देखने को मिलते हैं, एक छोटा रेगिस्तान और दूसरा बड़ा रेगिस्तान। रेगिस्तान यानी कि रेतीला प्रदेश। इन दोनों में रेगिस्तान जैसा कोई लक्षण नहीं दिखाई देता, रेत कहीं नजर नहीं आती, अतः यह अनूठा रेगिस्तान है। यहाँ पे कहते हैं कि रेगिस्तान तो है लेकिन उसका कोई लक्षण नहीं दिखने को मिलता, क्योंकि रेत नज़र आती ही नहीं, इसीलिए वह अनूठा यानी कि अनोखा रेगिस्तान है। सामखियाली को हम कच्छ का प्रवेश द्वार कह सकते हैं। सामखियाली जो स्थल है वो कच्छ का प्रवेश द्वार कहा जाता है, क्योंकि कच्छ की यात्रा यहीं से सामखियाली से ही आरंभ होती है। यहाँ से उत्तर दिशा की ओर यात्रा का प्रारंभ होता है। सामखियाली से उत्तर दिशा की ओर यात्रा का प्रारंभ होता है। रापर से धोलावीरा पहुँचते ही हमारी प्राचीन संस्कृति मोहनजोदड़ो का स्मरण हो जाता है। यह स्थान पाँच हजार वर्ष के अवशेषों का अंग है और इस प्राचीन नगरी के दर्शन से ही हम चकित रह जाते हैं। हमें प्राचीनता में आधुनिकता के दर्शन होते हैं। सामखियाली से के आ, से पश्चिम की यात्रा करते भचाऊ नजर आता है। जो भचाऊ है, जो बड़ा गांव है, जैसे नगर भी कह सकते हैं। वहाँ से गांधीधाम औद्योगिक कारखानों का शहर है। यहाँ गांधीधाम में सिंधी प्रजा पाकिस्तान से आकर स्थायी हुई है। जो गांधीधाम नगर है वहाँ पे सिंधी प्रजा पाकिस्तान से आकर वहाँ पे स्थायी हुई। गांधीधाम, आदिपुर तथा गोपालपुरी, इन तीनों शहरों में उद्योगों के कारण विकसित हुए दिखाई देते हैं। ये तीनों शहर गांधीधाम, आदिपुर और गोपालपुरी उद्योगों के कारण उसका विकास दिखाई देता है। आदिपुर में गांधी स्मृति तथा पास ही कंडला बंदरगाह का बड़ा महत्व है। आदिपुर जो स्थान है वहाँ पे गांधी स्मृति का स्थान आदिपुर में है और उसके पास में कंडला बंदरगाह जो है उसका बड़ा ही महत्व है। कंडला कंडला एक बंदरगाह है।
कंडला का विकास यहाँ की प्रजा के लिए महत्वपूर्ण है। कंडला से हम दक्षिण की ओर जाए तो भद्रेश्वर अति प्राचीन जैन यात्रा धाम है। संगमरमर से बना ढाई सौ वर्ष पुराना जिनालय जिनालय यानी कि जैनों का जैन मंदिर जो भूकंप से खंडित हुआ था, उससे के पुनर्निर्माण का कार्य अभी जोरों से चल रहा है। इसे आधुनिकता का स्पर्श मिला है। मुंद्रा शहर तहसील मुख्यालय भी है। यहाँ अनेक उद्योगों के कारण उसके विकास की दिशा खुली है। समुद्र के किनारे बंदरगाह विकसित हुआ है। यहाँ कुछ प्राचीन इमारतें भी है। समुद्र के किनारे तटीय यात्रा करते हुए हम मांडवी पहुँचे और मांडवी भी अति सुंदर बंदरगाह है। वहाँ प्राचीन नगर है। यह शहर मांडवी शहर राजा के महल महल पवन चक्कियों तथा समुद्र तट के कारण अधिक दर्शनीय बना है। यहाँ वीआरटीआई ग्राम संस्था है और बहत्तर जिनालय है। पास ही बिदड़ा गाँव में अंतर्राष्ट्रीय अस्पताल है। अंतर्राष्ट्रीय यानी कि सब राष्ट्रों से संबंधित अस्पताल भी है। मांडवी से आगे चलते हमें डुमरा, कोठीरा, सुगरी और जखो महत्वपूर्ण मांडवी के आगे चलते हम आगे जाए तो वहाँ पे डुमरा, कोठीरा, सुगरी और जखो महत्वपूर्ण गाँव आते हैं। जैनों का प्राधान्य यहाँ नजर आता है। नलिया शहर तहसील का मुख्य केंद्र है। यह वायुसेना का मुख्य अड्डा है। नलिया में वायुसेना का मुख्य अड्डा है। नलिया से एक घंटे की यात्रा करने के बाद नारायण सरोवर आता है, जो अति प्राचीन पौराणिक धार्मिक स्थान आता है। इस स्थान को नारायण सरोवर को रामायण काल का माना जाता है। वहाँ कोटेश्वर नामक दर्शनीय मंदिर है, जहाँ से रावण गुजरा था और यह पूरे भारत का प्राचीन स्थान माना जाता है। सूर्योदय और सूर्यास्त दर्शन यहाँ का बड़ा आकर्षण है। नारायण सरोवर के आगे की यात्रा में लखपत आता है। नारायण सरोवर की यात्रा आगे जाए हम तो वहाँ पे लखपत आता है, जो अति प्राचीन स्थल है। गुरु नानक की चरण रज, चरण रज यानी कि पाँवों की धूल से पावन इस भूमि पर गुरुद्वारा है। गुरुद्वारा जो सिखों का प्रार्थना प्रार्थना स्थल है। एक समय का समृद्ध नगर, समृद्ध यानी कि धन दौलत से भरपूर शहर आज जीर्णावस्था में होते हुए भी दर्शनीय है। जीर्णावस्था यानी कि टूटी फूटी हालत में है। जो एक समय में धन दौलत से भरपूर हुआ करता था वह आज टूटी फूटी हालत में है, लेकिन अभी भी वह दर्शनीय है। यहाँ पे एक किला है।
उसके बगल में पानंद्रो खनिज संपत्ति के लिए प्रसिद्ध है। साथ ही यहाँ पे विद्युत निर्माण का केंद्र है। साथ ही वह विद्युत निर्माण का केंद्र है। लखपत से मध्य की कच्छ की ओर बढ़ने पर हाजी पीर मुसलमानों के लिए श्रद्धा का केंद्र आता है। और यहाँ पीर की मज़ार है, मज़ार यानी कि दरगाह। रेगिस्तान की झांकी यहाँ से होती है। झांकी जाने की, झांकी यानी कि दर्शन यहाँ से होते हैं। रास्ते में माता का मठ नामक धार्मिक स्थान है, जहाँ नवरात्रि के पर्व पर लोग पदयात्रा करते हुए श्रद्धा भाव से दर्शनार्थ के लिए आते हैं। और इसके आगे माता के मठ के आगे हम जाए तो नखत्राणा आता है, जो प्राकृतिक नज़ारों का केंद्र बना है। रास्ते में चक्ष, पुरेश्वर मंदिर, भांडाई जैसे मनोहारी प्राचीन स्थान है। अब कच्छ का मुख्य केंद्र भुज आते ही उसके वैभव का परिचय होता है। कच्छ का मुख्य केंद्र है भुज। आईना महल, प्राग महल, टावर, स्वामीनारायण मंदिर, हिल गार्डन, हमीरसर तालाब, भुजिया पहाड़, लोक संग्रहालय, विश्वविद्यालय आदि के दर्शन करके हम आनंद ले सकते हैं। तो भुज में देखने लायक स्थल है आईना महल, प्राग महल, टावर, स्वामीनारायण मंदिर, हिल गार्डन, हमीरसर तालाब, भुजिया पहाड़, लोक संग्रहालय, विश्वविद्यालय। तो वहाँ पे आ, हम दर्शन करके इसका आनंद ले सकते हैं। दो सन 2001 के भूचाल ने इसे खंडित किया। जो भूकंप आया था उसने, भूचाल आया था उसने खंडित किया। तो लोगों ने उसे एक नए स्वरूप में पुनः निर्माण करके और सुंदर शहर बना दिया है। भुज से उत्तर दिशा की ओर खावड़ा में काला डूंगर है। पहाड़ पर चढ़कर रेगिस्तान की झांकी करना एक अनूठा अनुभव है। सरकार एवं स्थानीय जनता द्वारा यहाँ पे रणोत्सव का आयोजन होता है और देश भर से लोग यहाँ आते हैं। सफ़ेद रेगिस्तान को देखना एक आनंददायी घटना है। भुज भुज शहर से अंजार भी जाया जाता है। उसके आगे बढ़ते हुए सृजन संस्था में यहाँ की प्रजा की हस्तकला का परिचय होता है। सृजन नामक संस्था है जो हस वहाँ जो कच्छ की कला का परिचय कराने वाली कच्छ की कला जो हस्तकला है उसका परिचय वहाँ से होता है। जैसल तोरल की स्मृति में भी मंदिर बना है जो ऐतिहासिक स्थान है। अंजार अंजार है, अंजार में जैसल तोरल तोरल की समाधि है।
यहाँ से आदिपुर तथा गांधीधाम जा सकते हैं। सूरजबारी नामक स्थान जो है वहाँ से कच्छ की यात्रा पूर्ण होती है। सूरजबारी नामक स्थान से हमारी कच्छ यात्रा पूर्ण होती है, जो अविस्मरणीय स्मृतियाँ छोड़ जाती हैं। कहा जाता है, कच्छ नहीं देखा तो कुछ नहीं देखा। कच्छ गुजरात का गौरव है और दुनिया भर के लोगों के लिए किसी भी मौसम में, किसी भी मौसम में वह आए तो उसमें वह दर्शनीय एवं आकर्षण का केंद्र है। और इनका अनुवाद महेश भाई उपाध्याय ने किया है।